ये कहन ये एक ऐसे टीपोट की जो दो लोग की पूरी जिन्दकी बदल देता है और पता नहीं कितने जिन्दकी इस टीपोट में वरबाद की है इस मुवी का नाम है दबरास टीपोट फिल्म स्टार्ट होती है जॉन और एलिस की गुड मॉर्निंग से फिर जॉन अपने साइकल पर अपने ऑफिस जाता है वहाँ पर हमें पता चलता है कि जॉन अपना कम ठीक से नहीं कर पाता है इसलिए उसका बस उसे समझाता भी है दूसरी तरफ एलिस जोब इंटर्व्यू क में साथ ही पड़ता था और तब से वो पसंद करता है और जॉन से नफरत अब एलिस उसे एक चैक देती है और तभी मापर जोन आजाता है लेकिन जाते वत आर्मी जोन का मजाग भी उडाता है रात को वह दोनों के दोस्तों की पार्टी में जाते हैं लेकिन वहाँ पर उन लेकिन तभी उनकी गाड़ी का एक्सिडेंट हो जाता है लेकिन वह दोनों लखेली बच जाते हैं अब इस एक्सिडेंट की वज़े से वहाँ पर पूलीज भी आती है तभी एलिस को कुछ दिखाई देता है वह एक ओल्ड लेडी को देखती है जो एक ड्रम से एक कींटी टी पोड़ार्बून स्टार्ट कर देती है और मौका देखकर उसे चुरा लेती है फिर गाड़ी लेकर वह वहां से चले आते हैं अलिस इस टी पोड़ को पाकर बहुत खुश होती है यहां तक कि वह सोते वक भी उस टीप अपने पास ही रखती है अब अगले दिन एलिस करती है तो उसे 200 डॉलर्स मिलते है इस से यह लगता है कि जो पेन उसे हुआ है इस वज़िस टीपॉट में उसे पैसे दिये है फिर वो इस बात को कंफर्म करने के लिए फिर से अपना आपको एक शौक देती है तो टीपॉट उसे फिर से पैसे देता है इसके बाद एलेस वहाँ बब हैं तो पर उसे खौन भी दिखता है यह लगता है कि उनके घर में कोई चोड गुश चुगा और उसे एलेस की चिंता होने लगती है लेकिन एलेस बहुत भूल ठीक होती है यहाँ पर जोन एलेस की बहुत बुरी हालत देखता है और जीसे बेग कर हम समझ जाते है कि उसने अपना को बहुत ज़दा टॉर्चर कर लिया है अब जॉन एलिस को बताता है कि उसकी नौक्री चली गई है जिसके बाद एलिस उसे टी-पॉट दिखाती है और अब तक उसने जिस तरह से पैसे कमाई वो उसे सब बताती है लेकिन जॉन एलिस की बातों पर यकीद बरसने लगते हैं अब वो तोनों बैठ कर बाते करने लगते हैं यहां पर जॉन पर ब लेकिन वो एंटिक शॉप बंद होती है, इसके बाद जॉन इस टीपॉट का सही प्राइज जानने के लिए एक मशूर TV प्रोग्राम के पास जाता है, जो कि अपने एंटिक समानों के लिए मशूर होता है, लेकिन इस वज़े से एक चाइनेज आजमी की नजर इस टीपॉट पर पढ़ जाती है, और इस आदमें को देखकर हमें यह पता चलता है, कि वह इस टीपॉट को बहुत समय से ढून रहा है, फिर जॉन घर पर वापस आने के बाद, एलिस से प्रॉमिस लेता है, कि जब हमारी प्रोग्रम्स जादा बढ़ने लएंगी, तो हम इस टीपॉट क यूज करना बंद कर देंगे, और एलिस भी इस बात पर मान जाती है, और उसे प्रॉमिस कर देती है, अब यह दोनों तैय करते हैं, कि यह वन मिलिन डॉलर्स कमाएंगे, फिर वह दोनों अलग अलग तरीके से अपना आपको पेन देकर बहुत सारे पैसे कमाते हैं, और थो उस ओल्ड वुमेंट की टेथ हो गई थी, और मरने से पहले उसने कहा था कि टीपॉट चोरी हो गया है, और तब से उसके ग्रेंट संस उस टीपॉट को ढूंड रहे हैं, और टीवी से उन्हें पता चला कि टीपॉट जान के पास है, तो अब वो दोनों अपने टीपॉट जोन से मांगते हैं, लेकिन यहाँ पर एलिस जोन को बचाने के लिए कहती है, कि उन्होंने टीपॉट बेज दिया है, तो इसके बदले वो पैसे मांगते हैं, तो एलिस उन्हें यहाँ पर पैसे लाकर दे देती है, और वो दोनों यहाँ से चले जाते हैं, अब जोन इस पेज़ को देखकर जल्दी से फार्ट देती है और और से अपने यड किताब को पढ़ ता है था ऑपने साया इंगा सको बेंगा और जॉन से टीपॉट के बारे में उनसे बात करना चाहता है। तो इस पर जॉन कहता है कि उसे एक बार एलिस से बात करनी होगी। जॉन एलिस से कहता है कि शायद उन्हें डॉक्टर ली की बात सुन लेनी चाहिए। लेकिन एलिस कुछ सुनना नहीं चाहती। तो वो दोनों डॉक्टर ली को जूट बोल देते हैं कि उन्होंने टीपॉट को बेज दिया है तो यहां पर डॉक्टर ली उन्हें टीपॉट के खत्रों के बारे में वार्ण करते हैं लेगिन एलेस कुछ सुनने की बजाए डॉक्टर ली पर ही चिल्दाने लगती है अब उनकी पार्टी खत्म हो जाती है और वो दोनों अपस में बात कर रहे होते हैं और तभी हमें कंजानान में को देखते हैं जो उन्हें देख रहा होता है और वो और कोई नहीं आर्मी होता है आर्मी इन दोनों के एश औराम को देखकर इन से जलने लगता है इसलिए आर्मी उन दोनों को तंग करने के लिए जॉन के आतों से टीपॉट छीनता हुआ से भागने लगता है और अपने ट्रक के उपर खड़ा हो जाता है लेकिन नीचे एलिस उसे टीपॉट लोटाने के लिए कहती है लेकिन आर्मी उन दोनों को परिशान करने के लिए उस टीपॉट को रोड पर फैंक देता है और अपने ट्रक से उसे कुचल देता है अब जॉन और एलिस जल्दी से टीपॉट के पास जाते हैं लेकिन उस टीपॉट पर एक भी खोश नहीं होती है। और इसके बाद जोन एलिस को कहता है कि अगर हम इस टीपॉट के बारे में जानना है तो हमें डॉक्टर ली से मिलना ही होगा। और इसके बाद वो डॉक्टर ली के पास पहुच जाते हैं। तो डॉक्टर ली ने बताते हैं कि ये टीपॉट दोजार साल पुराना है और इस टीपॉट ने इतियास के बहुत बड़े बड़े लोगों की लाइफ को बरबाद कर दिया है। अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी बुराई है तो ये टीपॉट उसे बहार निकाल लेगा। तो जॉन डॉक्टर ली से पूछता है कि इस टीपॉट को डेस्ट्रोई किस तरह से किया जा सकता है। तो डॉक्टर ली कहते हैं कि ये टीपॉट अन्डेकेबल है। तुम ये टीपॉट मुझे दे दो और मैं इस टीपॉट को पूरी दुनिया से छुपा लूँगा। और मैं इसे एक ऐसी जगा पर रख दूँगा जहां पर मैं खुद भी से नहीं टून पाऊंगा। लेकिन इस बात पर एलिस एगरी नहीं करती। उससे लगता है कि वो दोने इस टीपॉट को हैंडिल कर सकते हैं। लेकिन जौन इहां पर एक बात नोटिस करता है कि जब उनकी लाफ में टीपॉट नहीं था तब एलिस कुछ और थी और जब से उनके पास ये टीपॉट आया है तब से एलिस कुछ और है। और यहां पर डॉक्टर ली की बात बिल्कुल सच साबित हो रही थी कि ये टीपॉट अंदर की बुरायों को बाहर निकाल लेता है। अब रात को सोते वक्त एलिस को कुछ अजीब सी आवाजे सुनाए देती हैं। और उनके घर के अंदर वही ट्वीन ब्रदर्स होते हैं। जॉन और एलिस टीपॉट के साथ बाहर निकल कर आते हैं। यहां पर ट्वीन ब्रदर्स को पहले सी पता होता है कि इन दोनों के पास टीपॉट है। तो जोन यहाँ पर उन दोनों से पूछता है कि तुम्हें पहले भी बता था कि हमारे पास टीपोट है तो तुम्हें टीपोट की बज़े पैसे क्यों लिए तो अब यह दोन यहाँ पर बताते हैं कि वो दोने इसकी पावर से ड़ते हैं इसलिए वो लोग पीपोट को लेना नहीं चाहते हैं हमें तो सिर्फ पैसे ही चाहिए और उस राक्षस को तुम ही रखो लेकिन यह देखकर एलिस एग्रेसी हो जाती है और उनके पीछ में जगड़ा होने लगता है यहाँ पर जॉन भी बेहोश हो जाता है और एलिस अकेली उन दोनों से लड़ने लगती है तो ब्रदर्स एलिस को भी बेहोश कर देती है अब अगली दिन जब जॉन उटता है तो एलिस रो रही होती है और एलिस रोते रोते जॉन को कहती है वो लोग सारा पैसा ले गए तो यहाँ पर जोन कहता है कि हम फिर से पैसे कमा लेंगे अब अलिस फिर से अपना आपको हार्म करके पैसे कमाने लगती है जो बहुत कम होते हैं लेकिन इससे जोन समझ जाता है कि हम जैसे जैसे इस टीपॉट को यूज़ करते जाएंगे वैसे वैसे टी पॉर्ट पैसे कम देने लगता है अब जॉन की पैसे कमाने की बारी आती है तो वो लोग एक कलब में जाते है जहां पर जॉन जान पूछ कर जगड़ा करता है वहां पर वो शक्स जिसे जॉन जान पूछ कर लड़ता है उसकी बहुत बुरी हालत कर देता है अब जोन से मिलने के लिए फिर से डॉक्टर ली आते है डॉक्टर ली आपर जोन को कहते है कि ये टीपॉर्ट तुम्हारी लाइफ को बरबाद कर रहा है लेकिन जोन कुछ नहीं समझता दूसरी दर्फ ऐलिस एक जगह पर बैठी होती है तब वहाँ एक लड़का चानक से गिर जाता है तो उसके केरने की वज़े से टीपॉर्ट ऐलिस को पैसे देता है इसका मतलब ये था कि टीपॉर्ट के मालिक के अलावा अगर किसी को भी पेन होगा तो टीपॉर्ट उन्हें पैसे देता है ये बात ऐलिस तुरंट घर जाकर जोन को भी बताती है तो वह ऐसे सी जगह उपर जाते है जहां पर दूसरे लोगों को बहुत पेन होता है और इसी वज़े से वह बहुत सारे पैसे कमा लेती है अब वो दोनो कार में होते हैं और इलेस ड्राइब कर रही होती है और वो और भी ज़दा पैसे कमाने चाती है तब यूं की गाड़ी के अगे एक आदमी आ जाता है और यहाँपर ऐलेस के सिपर फागल पंसावार होता है और वो इसाथ में प्रगाड़ी चाड़ाने वाली होती है लेकिन जॉन टाइम पर हैंडल को मोड लेता है अब जॉन को लगता है कि ये सब आउट ओफ कंट्रोल हो रहा है और वो ये सब रोकना चाता है इस वजिसे उन दोनों के भी जगड़ा होने लगता है और एलेस कार से नीचे उतर जाती है और तभी हमापर टीपोर्ट में से पैसे बरसने लगते हैं अब इससे एलेस को ये समझ में आ जाता है कि जब भी किसी को मेंटेली पेन भी होगा ये टीपोर्ट तभी उसे पैसे देगा अब वो दोनों एक साथ बैठकर एक दूसरे को अपने सीक्रिट्स बताने लगते हैं यहाँ पर जॉन को एलेस के बारे में बहुत सारी बाते पता चलती है जैसे कि वो शादी से पहले आर्मी के साथ इंटिमेट भी हुई थी इस वज़े से जॉन को बहुत बूरा लगता है अब जॉन आर्मी के घर जगड़ा करने के लिए जाता है लेकिन उल्टा आर्मी जॉन को प्रीट देता है तब ही उसकी नजर टीपॉट में पढ़ती है और वो उसके अंदर पैसो को भी देखता है तब ही एलेस इस टीपॉट को लेकर यहां से चली जाती है लेकिन अब आर्मी को भी यह टीपॉट पसंदा जाता है इसके बाद यह दोनों अलग अलग लोग के जगड़े करा कर खूब पैसे कमाते है लेकिन एलेस का इससे भी मन नहीं बढ़ता और वो जॉन से कहते हैं कि हम किसी बुरे आदमी को मार देते हैं तो हमें काफी सारे पैसे मिल जाएंगे एंड इसके बाद हम टीपॉट को यूज करना बंद कर देंगे वो लोग अबलाश को टिकाने लगाने के लिए एक घड़ भी खोद देते हैं लेकिन ये बात जॉन को पसंद नहीं आती यहां पर एलिस का बिहेवर और ज़्यादा बुरा हो चुका होता है अब जॉन एलिस को टीपॉट और उसमें से किसी एक को चुनने के लिए कहता है लेकिन एलिस जवाब नहीं देती मतलब उसका अंसर टीपॉट था अब जॉन डॉक्टर ली के घर जाता है और उनसे मदद मांगता है और पूछता है कि एलिस को कैसे रोका जाए तो डॉक्टर ली कहते है कि उसे रोकने के लिए कोई रास्ता नहीं है एलिस को अब तुमें ही हैंडल करना होगा जब भी कोई टीपॉट को चुरा लेता है तो टीपॉट उस शक्स पर कबजा कर लेता है और इस पावर से बचने के लिए तुमें खुद से उस टीपॉट को मेरे हवाले करना होगा वहीं दूसी दरफ हम एलिस को देखते हैं जिसे अपने आईने में वही ओल्ड वुमें दिखाई देती है और वो घबरा जाती है उससे अपने बैट पर किताब का वर्णिंग वाला पेज भी दिखता है अब राप को ज़ॉट एलिस से कहता है या तो तुम इस टीपॉट को छोड़ दो वर्णा मैं खिड़की से कूच जाऊंगा तो एलिस उसे प्रॉमिस करती है लेकिन जॉट को ऐसा लगता है एलिस अपना प्रॉमिस सीरेसली नहीं कर रही है तो वो विंडो से कूच जाता है लेकिन जॉट बिल्कुल ठीक होता है ये देखर एलिस भी अपनी गलती को मान जाती है और वो भी इस टीपॉट को छोड़ने के लिए तयार हो जाती है अब रात को सोते समय इनके घर में कोई अंजार आदमी आ जाता है अब जॉट नीचे आता है और टीपॉट उसे वापर नहीं दिखता और बहर से आर्मी के ट्रक को जाते हुए देख लेता है मतलब आर्मी ने उस टीपॉट को चुराया है और इस बात पर एलिस जॉट से कहती है जाने दो वैसे भी हमें उस टीपॉट को छोड़ नहीं था लेकिन जॉन कहता है कि हमें किछी तरह से स्टीपोर्ट को वापस लाकर डॉक्टर ली को देना होगा अब अगले दिन ये दोनों आर्मी के घर जाते हैं लेकिन वापर पहुचकर उन्हें खून दिखाई देता है तभी पीचे से आर्मी गन लेकर वापर पहुच जाता है और उन दोनों को शूट करने वाला ही होता है तभी जॉन आर्मी के हाथ पर मारता है और उन दोनों के बीच लड़ाई शूर हो जाती है तभी वापर आर्मी की वाइफ ब्रैंडी विया जाती है और वो दोनों एलिस और जोन को मारने के लिए तैयार हो जाते हैं लेकिन तबी माबर टुइन ब्रोदर्स भी पहुँच जाते हैं और अपने टीपोर्ट को आर्मी से मांगते हैं लेकिन वो लोग नहीं देते तो वो ब्रोदर्स आर्मी को शूट कर देते हैं अब उन चारों के बीच गन फाइरिंग होने लगती है और एलिस और जोन सौफे के पीछे छूप जाते हैं अब अचानक से सब कुछ शान्त हो जाता है और जब यह दोनों चेक करते हैं तो चारों लोग मारे जा चुके थे और चारों तरफ पैसे ही पैसे बिखरे हुए होते हैं अब वो दोनों पैसे और टीपोर्ट को लेकर बहार आते हैं तो बहार डॉक्टर ली खड़े होते हैं तो एलिस उनके हवाले टीपोर्ट कर देती है और वो लोग महां से चले जाते हैं वहीं दूसरी तरफ लूइस को एक लेटर आता है यहां पर एलिस ने अपने सारे पैसे लूइस के नाम कर दिये होते हैं ये देखकर वो काफी ज़दा खुश होते हैं दूसरी तर्फ डॉक्टर ली दब्रास टीपॉर्ट को समधर की गहरायों में नीचे छोड़ देते हैं और यहीं पर ये मुवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों ये थी दब्रास टीपॉर् कीजिए तो प्लीज थोड़ा सपोर्ट कीजिए एक लाइक और एक कमेंट जरूर कीजिए और अगर आप तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन अमाना मत भूलिए थैंक्स फौर वाचिंग अप वीडियो